सदाबहार के फूल इसके नाम के अनुसार ही अपने रिश्ते को मजबूत करने और मिठास लाने के लिए घर में सदाबहार के पौधे को ज़रूर लगाना चाहिए। इन्हें घर के बाहर लगाने से घर में नेगेटिव ऊर्जा यानी कि नकारात्मक ऊर्जा का वास नहीं होता, साथ ही परिवार के सदस्यों में प्यार बना रहता है। सदाबहार देखने में जितना सुंदर होता है, उतना ही फ़ायदेमंद भी सेहत के लिए होता है। इसके औषधीय गुण कई रोगों को ठीक करने के लिए कारगर होते हैं। जैसे डायबिटीज़ के मरीज़ इसके पत्ते का रस पीते हैं तो लाभकारी होता है। सदाबहार का पौधा हर घर के गार्डन में आपको मिल जाएगा। इसकी छोटी छोटी पंखुड़ियाँ रंग बिरंगी देखकर मन खुश हो जाता है। इसके साथ ही मैं एक बात बता दूँ, सदाबहार पर कंप्लीट केयर मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देख सकते हैं। इसकी कटिंग कैसे करनी है, इसे घना कैसे बनाना है, कौन सी खाद देनी है और बीजों से कैसे उगाना है, उस पर डिटेल में मैंने बता रखा है। यह आँखों को सुकून देने वाली होती है। यह देखने में जितना सुंदर होता है उतना ही फ़ायदेमंद भी होता है, सेहत के लिए भी और वास्तु के अनुसार भी। इसके औषधीय गुण कई रोगों में कारगर साबित होते हैं। डायबिटीज़ के मरीज यानी जिन्हें शुगर की बीमारी है, अक्सर सदाबहार के पत्तों का रस पीते हैं। डायबिटीज़ के मरीज को सदाबहार के पत्तों का रस कैसे देना है वो भी बता देती हूँ। पत्तियों को चबाकर खाएंगे तो लाभकारी होगा, इससे शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा। जो लोग डायबिटीज़ से पीड़ित हैं उन्हें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। देखिए, जो ये चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, मैंने भी कहीं से पढ़कर ये जो जानकारी है वो लिया है। किसी भी चीज़ को अमल करने के पहले आप ज़रूर अपने डॉक्टर से सलाह ले लेंगे। खुजली की भी समस्या होती है, कई लोगों को बरसातों में देखा है मैंने, इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। अब इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली है, अभी जो रेमेडी बता रही हूँ ये आप बेहिचक कर सकते हैं क्योंकि स्किन के ऊपर लगाना है, इसका कोई ऐसा इफ़ेक्ट, साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। लेकिन खाने से पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर आप पूछ लें। खुजली की यदि आपको समस्या है, यह फूल आपको राहत दिलाएगा। इसकी पत्तियों को पीसकर आप जो भी इन्फेक्टेड एरिया है जहाँ पर इचिंग हो रही है उस जगह पर लगा लीजिए, आपको कुछ देर में ही राहत मिलेगी क्योंकि ये ठंडक पहुंचाता है और इचिंग के प्रॉब्लम को इस स्किन जो इरिटेट होती है उसको ठीक करता है। स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम में भी यह बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। इसके रस को निकाल कर कील मुहासे वाली जगह पर लगा लीजिए, इससे आपको ज़रूर राहत मिलेगी। ये तो हो गए इसके औषधीय गुण। अब मैं बताती हूँ कि वास्तु के अनुसार ये ज़रूरी पौधा क्यों है।
ये पौधा आपके रिश्तों में मिठास लाता है, घर में बहुत ही पॉजिटिविटी लाता है और आपकी सोच को सकारात्मक बनाता है। अब बात करते हैं कि दिशा क्या होनी चाहिए, किस डायरेक्शन में इसे लगाना चाहिए। इसे घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाना उत्तम होता है। देखिए, जब भी मैं इस तरीके से बोलती हूँ कि दक्षिण पश्चिम या दो कॉर्नर, दो डायरेक्शन को एक साथ बताती हूँ, मतलब इन दोनों के कॉर्नर में, बीच में आप लगा सकते हैं, क्योंकि कई लोग कमेंट करते हैं कि ये कौन सी दिशा होती है, उत्तर पूर्व, तो दोनों यदि साथ में बोला है तो उसके कॉर्नर पे, उस लोकेशन पे, उस डायरेक्शन के तरफ आप लगा सकते हैं। इसके घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाना उत्तम होता है। आप इसे ज़मीन में भी लगा सकते हैं यदि आपके पास जगह है, और जगह नहीं है तो आप छोटे बड़े कंटेनर में लगा सकते हैं। यदि बालकनी में आप लगाना चाहते हैं तो देखिए, जैसे मैंने इसको पाँच से आठ इंच के बीच के कंटेनर में लगाया है, आप भी लगा सकते हैं पाँच से आठ इंच के कंटेनर में, ये बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। यदि आप हैंगिंग बास्केट में भी, डीप हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तभी ये पौधा बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाता है। सदाबहार के बहुत ही चमत्कारी गुण हैं। विंका एल्कोलाइड एक ऐसे रासायनिक एजेंट्स हैं जिनका उपयोग कैंसर के इलाज कीमोथेरेपी में किया जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि ये एजेंट्स सदाबहार के पौधे से ही पाया जा सकता है। अब यदि इसके धार्मिक महत्व को देखें तो ये जो सदाबहार के फूल हैं ये सभी देवी देवताओं को चढ़ाए जाते हैं। इसमें दो कलर आते हैं, पिंक और वाइट। क्योंकि ये देसी सदाबहार है, इसी के बीज उगा सकते हैं, इसकी कटिंग अभी बरसात में लगा सकते हैं। लेकिन इसमें हाइब्रिड वेराइटी भी आती है जिसके कलर्स अलग-अलग डिफरेंट टाइप के कलर्स होते हैं। वो भगवान को नहीं चढ़ाना है, उसकी कटिंग भी नहीं लगती और उसके बीज भी नहीं लगते हैं। सिर्फ देसी सदाबहार के बीजों को ही आप बहुत आसानी से 10 से 15 दिनों में उगा सकते हैं। इसके ये वाइट फूल आप शंकर भगवान को चढ़ा सकते हैं, देवी माँ को चढ़ा सकते हैं, बहुत सारे देवी देवताओं को, ऑलमोस्ट सभी देवी देवताओं को इनके फूल चढ़ाए जाते हैं। किसी भी प्लांट की जो हाइब्रिड वेराइटी होती है वो अक्सर पूजा में शामिल नहीं करना चाहिए। मुझे उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।